आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello everyone, let's solve this question. If you would be a science teacher, how would you like to behave with your students? ठीक है, तो हमारे पास चार ऑप्शंस हैं, autocratic, democratic, laissez-faire and as the conditions permit. तो पहले समझ लेते हैं क्वेश्चन क्या कह रहा है। क्वेश्चन कह रहा है कि अगर आप एक science teacher है, ठीक है, तो आपका बिहेवियर कैसा होना चाहिए आपके स्टूडेंट्स के साथ, ठीक है। तो बिहेवियर विद द स्टूडेंट्स, तो देख लेते हैं एक बार ऑप्शंस चेक कर लेते हैं। तो पहला ऑप्शन है ऑटोक्रेटिक। ऑटोक्रेटिक मतलब कैसा है? रूलर लाइक बिहेवियर, ठीक है, रूलर लाइक बिहेवियर मतलब जो आप कहेंगे बॉसी रूल होता है, जो आप कहेंगे वो होता है, नहीं ऐसा एज अ टीचर आप नहीं कर सकते। तो ओके, पहले सब जान लेते हैं सब ऑप्शंस, फिर हम डिसाइड करेंगे, ठीक है, कि कौन सा सही है कौन सा नहीं है। दूसरा डेमोक्रेटिक। डेमोक्रेटिक मतलब आप इक्वलिटी मेंटेन करते हैं, सभी स्टूडेंट्स आपके पास सामने इक्वल है, ठीक है, कास्ट क्रीड कलर आप नहीं देखते, उनके, उनका जो पोटेंशियल है वही आपके पास फोकस है, उन्हें उसे डेवलप करना, तो सब स्टूडेंट्स इक्वल है, वो डेमोक्रेटिक बिहेवियर होगा। फिर लेसेस फेरी। लेसेस फेरी मतलब क्या है कि अपने आप चीजों को छोड़ देना, ठीक है, leave things on their own, ठीक है, मतलब आप इंटरफेयर नहीं करते उनके मैटर में, आप उन, उनके चीजें उनके प्रॉब्लम्स उनके ऊपर ही छोड़ देते हैं, ठीक है। और लास्ट वाला क्या है कि जैसा एज द कंडीशंस परमिट, मतलब जैसा कंडीशन हो आप वैसा बिहेव करते हैं, ठीक है। तो ठीक है, तो इन चारों में से हमारा सही आंसर होगा डेमोक्रेटिक, क्योंकि जो भी कंडीशन हो एज अ टीचर आपको हमेशा एज अ science teacher भी एज अ टीचर भी आपको डेमोक्रेटिक बिहेवियर रखना है आपके स्टूडेंट्स के साथ, इक्वलिटी मेंटेन करना है। तो हमारा, अ, जो डेमोक्रेटिक सेकेंड ऑप्शन आंसर हो जाएगा। Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।